अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saba from Madam Baker cooking and baking classes. मेरे चैनल में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब बढ़िया होंगे। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अमेजिंग डिज़ाइनर dessert की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हंड्रेड एंड वन परसेंट आप सबको बहुत पसंद आएगा। आपने dessert बॉक्स का नाम तो बहुत सुना होगा, आजकल ये बहुत ट्रेंड में है। वैसे ही आज हम बनाने वाले हैं 3d basket dessert. है ना नाम यूनिक, और ये फर्स्ट टाइम मैं ही आपको सिखाने वाली हूँ YouTube पे। और ये बहुत ही यमी और बहुत ही डिज़ाइनर dessert बनने वाला है। आप इसे अपने मेन अट्रैक्शन डिनर टेबल पे, लंच टेबल पे, parties पे आप इसे यूज़ कर सकते हो। लोग इसे बहुत पसंद करते हैं और आपको हंड्रेड परसेंट बहुत कॉम्प्लीमेंट्स मिलेंगे। मैंने रिसेंटली इसे मेरी नीस के बर्थडे पे बनाया था, जिसे लोगों ने बहुत पसंद किया था। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। तो रेडी हो जाइए एक नए रेसिपी बनाने के लिए। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके उसे ऑल पे कर दीजिए। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं बहुत ही amazing unique dessert 3d basket dessert. तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे हमारी बास्केट बनाना। ओके, उसके लिए हम लोग, मैंने यहाँ पर ले लिया है ये जो पिनाटा केक का जो मोल्ड आता है, मैंने वो यूज़ किया है। अगर आपके पास ये नहीं है, अगर इस तरीके का आपके पास कोई बर्तन है ऐसे शेप में, आप वो यूज़ कर सकते हो। एल्यूमिनियम का या प्लास्टिक का आप कोई भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास ये है पिनाटा का मोल्ड जो कि सिलिकॉन में है, तो मैं ये यूज़ कर रही हूँ। और मैंने यहाँ पर चॉकलेट को मेल्ट कर लिया है। आपको जिस भी कलर की बास्केट बनानी है वो कलर का चॉकलेट ले सकते हो। वाइट कंपाउंड, मिल्क कंपाउंड आप यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे डार्क कंपाउंड लिया है। और जिस तरह हम पिनाटा का शेल बनाते हैं उस तरह हम एक शेल तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मैं पहले इसके अंदर चॉकलेट डाल दूँगी और चॉकलेट को बहुत अच्छे से हम इसके अंदर एक लेयर लगा देंगे। ये देखिए, इस तरीके से पूरा अच्छा सा लेयर लगा देंगे हम इसके अंदर और इसे सेट होने के लिए रख देंगे। एटलीस्ट हमें दो से तीन लेयर इसमें कंप्लीट करना है। सिंगल लेयर ये नहीं होगा क्योंकि हम इसके अंदर dessert डालने वाले हैं, तो इसके टूटने के चांसेस हो सकते हैं। ओके, हम पहले ये एक लेयर इसके अंदर कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, एक लेयर इसके अंदर लग गई है। अभी मैं इसे फ्रिज में रख दूंगी सेट होने के लिए फिफ्टीन मिनट्स के लिए। फिर हम इसे निकाल लेंगे, वापस से और एक लेयर लगाएंगे। और उसके बाद भी अगर आपको लगे कि ये इतना थिक इनाफ नहीं है कि dessert को होल्ड कर सकता है, तो आप इसमें एक लेयर और लगाएंगे। एटलीस्ट आपको दो से तीन लेयर इसके अंदर इसी तरह करना है। तो चलिए हम इसे रख देते हैं फ्रिज में सेट होने के लिए।
तो चलिए फ्रेंड्स, जब तक हमारी चॉकलेट जो है बास्केट की सेट हो रही है अंदर, जब तक हम बास्केट का हैंडल बना लेते हैं, यहाँ मैंने ले लिया है बटर पेपर। आप प्लास्टिक भी ले सकते हो कोई भी, और या फिर आप पार्चमेंट पेपर भी ले सकते हो। और यहाँ पर मैंने एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है। ओके, मुझे जितना बड़ा हैंडल चाहिए हमारी बास्केट का, क्योंकि ये दो हाफ में कट होंगे, तो इसीलिए हम ये हिस्सा देख के करेंगे कि हमें कितना बड़ा उसका हैंडल चाहिए बास्केट का। ओके, और मैंने यहाँ पे चॉकलेट जो है पाइपिंग बैग में भर लिया है और हम लोग इसे इस तरीके से जो है ना राउंड में एक थोड़ा अच्छा फ्लैट लेयर जो है चॉकलेट का बनाएंगे इस तरीके से। ये देखिए, इस तरह बनाते जाइए। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर बना लिया है बास्केट का हैंडल। ये देखिए, इसमें डिज़ाइन भी देखिए परफेक्टली ऐसे है जैसा बास्केट पे वीविंग डिज़ाइन होती है ना, वैसे ही डिज़ाइन आई है, इसलिए मैंने इसे पाइपिंग बैग से बनाया है। ओके, चलिए अब हम इसे रख देते हैं फ्रिज में सेट होने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, हमारा फर्स्ट लेयर सेट होकर आ गया है। अब हम इसके अंदर दूसरा लेयर लगाएंगे। ओके, जिस तरह फर्स्ट लेयर लगाए थे उसी तरह दूसरा लेयर भी लगेगा। और इसे भी अब हम रख देंगे फ्रिज में सेट होने के लिए। ये देखिए, इस तरीके से आपको लगाना है और अब ये जाएगा फ्रिज में सेट होने। तो चलिए फ्रेंड्स, अभी स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही डिलीशियस फिलिंग बनाने की हमारे dessert की। तो मैंने यहाँ पर जो है कस्टर्ड ले लिया है, वेनिला कस्टर्ड मैंने बना के लिया है। जो हम लोग कस्टर्ड पाउडर का बॉक्स लेते हैं उस पर सारे इंस्ट्रक्शन होते हैं कि हमें किस तरह कस्टर्ड बनाना है। मैंने सेम उसी तरह बना लिया है कस्टर्ड। और इसके अंदर मैं डालने वाली हूँ फ्रूट्स। मैंने यहाँ पर बनाना एंड एप्पल लिया है। आपको जो भी फ्रूट्स पसंद हो आप यूज़ कर सकते हो। आप इसमें ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हो, चॉकलेट चिप्स डाल सकते हो, जो भी आपको पसंद है। इवन आप केक के पीसेस भी डाल सकते हो। ओके, अब मैं जो है यहाँ पर मैं डाल रही हूँ इसमें फ्रूट। मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एप्पल। ओके, और अब मैं डालने वाली हूँ इसके अंदर बनाना। ठीक है, अभी इसे मिक्स कर लेते हैं हम लोग अच्छे से। और इसके अंदर अब मैं डाल दूँगी हमारे विप्ड की हुई क्रीम। ठीक है, एक थोड़ा सा हमें थिक मिश्रण थोड़ा बनाना है, इसलिए हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं व्हिप क्रीम। ये देखिए, और इसे जो है अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही डिलीशियस और बढ़िया सी हमारी फिलिंग तैयार हो गई है। ये देखिए, इतना थिक हमें चाहिए हमारे लेयर्स के बीच में लगाने के लिए। चलिए अब देखते हैं हमें आगे क्या करना है। ये देखिए फ्रेंड्स, फ्रिज में से अच्छे से सेट हो गया आ गया हमारा ये शेल। अब इसे निकालने के लिए बहुत स्लोली से केयरफुली आप काम करिए। पहले इसके साइड्स को जो है थोड़ा लूज़ कर लीजिए।
इस तरीके से, और फिर इसे आप इस तरीके से पलट दीजिए और बहुत स्लोली से जो है ना इसका कवर ऐसे हटाइए। ओके, ये देखिए ऐसे इस तरीके से बहुत स्लोली से निकालिए। ये देखिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह कितना ब्यूटीफुल हमारा शेल बन के रेडी है। मगर हमारी बास्केट जो है इस तरीके से प्लेन नहीं होती है। इस पर वीविंग इफेक्ट देने के लिए हम अभी यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हमने यहाँ पे प्लेट ले लिया है, इस पर बटर पेपर है, बटर पेपर पे मैंने हमारा शेल रख दिया है। और अब जो है मैंने यहाँ पर पाइपिंग बैग में चॉकलेट ले लिया है मेल्ट करके, और इसके ऊपर से हम इस तरीके से जो है ना ड्रिजल करेंगे ताकि वीविंग इफेक्ट दिखे ये। ओके, ये देखिए इस तरीके से जैसे हमारी बास्केट पे होता है ना निशान, लाइंस, ये उस तरीके की दिखनी चाहिए। पूरा आप ओवरऑल इस तरीके से कवर करिए और इसे फ्रिज में रख दीजिए एक टेन मिनट्स के लिए सेट होने के लिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बास्केट सेट होकर आ गई है। देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी लग रही है ये। चलिए हम इसे निकाल लेते हैं। ये देखिए कितनी ब्यूटीफुल लग रही है ये बाहर से भी, और कितनी अच्छी बनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसे डेकोरेट करना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर केक बोर्ड ले लिया है और इस पर इसे स्टिक करने के लिए हम थोड़ी सी मेल्टेड चॉकलेट यहाँ पर लगाएंगे ताकि ये इसके बेस से जो अच्छी तरह स्टिक हो जाए। ओके, ये देखिए इस तरीके से, और इस पर जो है हम इसे प्लेस कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। ओके, आप चाहिए तो इसे फाइव मिनट्स के लिए थोड़ी देर फ्रिज में रख दें ताकि अच्छे से बोर्ड से स्टिक हो जाए। देखिए फ्रेंड्स, इसके अंदर मैं ये वनीला केक यूज़ करने वाली हूँ। ये मैंने प्रीमिक्स से बनाया हुआ है और प्रीमिक्स से आप किस तरह परफेक्टली केक बनाओगे ये ऑलरेडी मेरे YouTube चैनल पे इसका वीडियो है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। ओके, अगर आपके पास इस तरीके का केक अगर अवेलेबल नहीं है तो मार्केट में रेडीमेड केक्स मिलते हैं, स्लाइस केक्स मिलते हैं, आप वो लगा सकते हैं। कप केक्स मिलते हैं, रेडीमेड मफ़िन्स मिलते हैं, आप मफ़िन्स को भी क्रश करके इसमें लगा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले अब हम यहाँ पर नीचे जो है एक केक की लेयर रख लेते हैं हमारी, और इसे अब हम सोक करने वाले हैं हमारे इस कस्टर्ड से। मैंने जो कस्टर्ड बनाया था उसमें से मैंने थोड़ा सा निकाल दिया था और इसे मैंने थोड़ा पतला रखा है ताकि हम अपने स्पॉन्ज को सोक कर सकें। तो आप जो कस्टर्ड बनाओगे उसमें से थोड़ा सा निकाल देना और उसमें थोड़ा सा ज़्यादा दूध डाल के उसे इस तरीके से पतला कर लेना। ओके, अब इस केक के लेयर को हम लोग सोक करेंगे।
देखिए इस तरीके से गाइस, इसे आप लोग ज़रूर ट्राई करना, ये बहुत यमी बनता है। और अपने इसे बना के मेहमानों के साथ अब इसे ज़रूर शेयर करना। आपके घर में parties वगैरह हो, आप अपने इसे टेबल पर रख सकते हैं, आपको बहुत कॉम्प्लीमेंट्स आएंगे और लोग इसे बहुत पसंद करेंगे। तो ये हो गया हमारा केक सोक। अब हम इस पर हमारा जो हमने कस्टर्ड एंड क्रीम का हमने बनाया हुआ है मिश्रण, वो डालेंगे इसके ऊपर। ये देखिए इस तरीके से। और यहाँ पर भी आप जो चाहिए ऐड कर सकते हो, चॉकलेट चिप्स, चॉकलेट सॉस, जो चाहिए आप लगा सकते हो, ड्राई फ्रूट्स। ये देखिए इस तरीके से। अब इसी तरह हम रिपीट करेंगे ऊपर तक का। ये देखिए फ्रेंड्स, पूरा हमने ऊपर तक का सेम प्रोसीजर रिपीट कर लिया है। तो चलिए हम देखते हैं इसके आगे की डेकोरेशन हम किस तरह करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने एक बोल में ले लिया है व्हिप्ड क्रीम और इसके अंदर मैं यूज़ कर रही हूँ yellow food gel colour. Okay, आप चाहिए तो कोई भी कलर यूज़ कर सकते हो। हम इसे बनाने वाले हैं हमारे बास्केट के ऊपर फ्लावर्स। आपको जो कलर के फ्लावर्स बनाना आप उसे वो कलर आप यूज़ करें। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे नूर 46 नंबर नोज़ल लिया, उसमें मैंने येलो कलर की क्रीम डाला हुआ है। इसे हम इस पर बनाएंगे रोज़ेस। ये देखिए इस तरीके से, इस तरीके से आपको स्वर्ल्स बनाने हैं। पूरा इस तरीके से आप बास्केट को कवर करोगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पूरे फ्लावर्स बना दिए। ये अभी से ही माशाल्लाह कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। और यहाँ पर जो है ना, एक लाइन हम लोग शेल बॉर्डर की दे देंगे। ये देखिए, एक फिनिश टच देने के लिए इस तरीके से। और ये देखिए, अब मैंने यहाँ पर ले लिया है लीफ नोज़ल और ग्रीन कलर की क्रीम हमने यूज़ की है। और यहाँ बीच बीच में हम थोड़े लीव्स बना देंगे। ओके, इस तरीके से जहाँ भी आपका मन चाहे आप लीव बना लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे लीव्स भी बन गए। कितना अच्छा कॉम्बिनेशन दिख रहा है येलो एंड ग्रीन का। और इस पर मैंने कुछ गोल्डन कलर के स्प्रिंकल्स डाल दिए हैं। ये देखिए इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम लगाएंगे इसके ऊपर हमारा हैंडल बास्केट का। हमने जो पूरा सर्कल में बनाया था, इसे थोड़ा सा नीचे से कट कर लिया है हमने। और ये देखिए इस तरीके से इसमें इंसर्ट करेंगे। ये देखिए ऐसे। और ये जो यहाँ पर थोड़ी सी जगह ऐसी हो गई, हम यहाँ पर लीव्स बना लेंगे या तो रोजेस बना लेंगे। आप चाहिए तो यहाँ पर भी थोड़ा लीव्स दे सकते हैं।
ठीक है, ये देखिए। और देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर ले लिया है ग्रास नोज़ल। आप चाहिए तो दे सकते हैं, इससे बहुत अच्छा लुक आएगा। इस तरीके से आप इसके नीचे ग्रासेस बना दीजिए आपके बास्केट के पास, ये और भी बहुत सुंदर लगेगी। ये देखिए ऐसे। देखिए फ्रेंड्स, कितनी ब्यूटीफुल हमारी बास्केट बन के रेडी है, कितनी यूनिक और कितनी ही ज़्यादा डिलीशियस है ये। आप इसे ज़रूर ट्राई करिए, आपको हंड्रेड परसेंट ज़रूर कॉम्प्लीमेंट मिलेंगे। आप इसे सेंटर ऑफ अट्रैक्शन यूज़ कर सकते हैं parties के लिए, कोई भी ओकेशन के लिए। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगी इसे ज़रूर कमेंट करके बताइए। मेरे इस वीडियो को लाइक और शेयर करिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय, अल्लाह हाफिज़।